नमस्कार दोस्तों, आप सभी के लिए एक शुभ सूचना। अभी अभी हाल ही में वैकेंसीज निकली है Nuh district court में क्लर्क और स्टेनोग्राफर की। तो टोटल वैकेंसीज तो आपकी रहेंगी इकतालीस। आइए चलते हैं भर्ती की तरफ और ज़्यादा जानकारी के लिए। तो जानकारी की तरफ चलने से पहले प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें गुरु दक्षिणा के रूप में। तो वैकेंसीज आपकी कहाँ निकली है? Nuh district court में, District Court, ठीक है। तो मैं आपको जानकारी दे दूं, जो पोस्ट निकली है क्लर्क की, क्लर्क की जो टोटल पोस्ट है वो है छत्तीस, ठीक है, जिनमें जनरल जनरल की वैकेंसीज हैं वो हैं आपकी तेरह और एससी की है आपकी आठ, बीसीए की है आपकी पांच और बीसीबी की है आपकी तीन, ठीक है। इसके बाद मैं आपको जानकारी देता हूं ईएसएम की। ईएसएम के अंतर्गत क्या हुआ है, जनरल में है ईएसएम में टू, बीसीए में है टू, बीसीबी में है एक और एससी में है दो। ये जनरल ईएसएम में निकली है, ठीक है, ईएसएम आप देख सकते हो। अब मैं आपको बता देता हूं, ये तो रही क्लर्क की वैकेंसी। अब चलते हैं स्टेनोग्राफर की पर। स्टेनोग्राफर स्टेनोग्राफर की जो वैकेंसीज निकली हैं वो है आपकी टोटल ग्यारह, टोटल पोस्ट ग्यारह। चलते हैं भर्ती की तरफ। जनरल की निकली है आपकी फाइव, एससी की निकली है टू, बीसीए की निकली है टू, बीसीबी की निकली है एक। कैमरामैन रोकना। ईएसएम में निकली है आपकी जनरल एक, ठीक है। इस तरीके से आपकी टोटल पोस्ट रहेंगी ये स्टेनोग्राफर की। अब मैंने आपको ये सारी चीजें बता दी। अब मैं आपको बता देता हूं सैलरी। सैलरी जो रहेगी आपकी पच्चीस हजार पांच सौ से लेकर पैंतीस हजार पांच सौ के आसपास आपकी सैलरी रहने वाली है, टीए डीए मिलाकर, ठीक है। इसके बाद मैं आपको जानकारी दे दूं, अप्लाई डेट है आपकी, जो अप्लाई डेट है आपकी आज से, यानी कि तेईस एक दो हजार चौबीस। लास्ट डेट रहेगी आपकी, लास्ट डेट है आपकी सात दो दो हजार चौबीस, ठीक है। तो सात दो दो हजार चौबीस रहेगी। कैमरा मैन एक पेन पकड़ाना ब्लैक वाला पूरा।
ये रहेगी आपकी लास्ट डेट। इसके बाद मैं आपको जानकारी दे दूं एग्जाम के बारे में, इतना तो आप समझ गए होंगे। इसके बाद चलते हैं एग्जाम के बारे में। एग्जाम किस तरीके का होगा, क्या रहेगा एग्जाम में। तो माय डियर स्टूडेंट्स, एग्जाम में आपका क्या होगा, रिटन टेस्ट होगा एक रिटन टेस्ट। नंबर एक English, English composition 50 marks, GK question 50 marks. इन दोनों का ओवरऑल 40% लेना आपको टेस्ट पास करने के लिए, एग्जाम पास करने के लिए, ठीक है। जीके के मैंने बहुत सारे वीडियोस डाले हुए, उन्हीं में से ज़्यादातर एग्जाम में पूछा गया है। अब तक मैंने जो डाले हैं उनको आप देख सकते हो मेरी वीडियो लिस्ट में जाकर। इसके बाद मैं आप सभी को जानकारी दे दूं, ये पूरी ऑल इंडिया भर्ती है, भारत का कोई भी नागरिक इसमें अप्लाई कर सकता है, ठीक है। अब स्किल टेस्ट के बारे में बात कर लेते हैं। स्किल टेस्ट, स्किल टेस्ट में क्या होगा आपका, स्किल टेस्ट में थर्टी, थर्टी वर्ड पी एम की स्पीड रहेगी, 30 वर्ड प्रति मिनट। और वैसे भी जो भी स्टेनोग्राफर या क्लर्क की भर्ती के लिए आवेदन करते हैं उनको स्किल टेस्ट के बारे में ऑलरेडी पता होता है। तो मैं अब इसमें जो एज मैंने आपको बता दी, इसकी एज है आपकी 18 से 42 साल, ठीक है। और एक एक दो हजार चौबीस तक, तक आपकी एज 18 से 42 तक होनी चाहिए। अब मैं आपको बता दूं क्वालिफिकेशन, क्लर्क और स्टेनो, क्लर्क और स्टेनोग्राफर के लिए जो क्वालिफिकेशन चाहिए आपको पता ही है सबको, डिग्री चाहिए, डिग्री, ठीक है, डिग्री। और आप अग, अगर आपके पास डिग्री है तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद किसी का कोई डाउट हो तो मेरे पास कमेंट कर सकता है। सैलरी मैंने आपको बताई दी। अब जिस भी लड़के या लड़की पर फॉर्म भरना नहीं आता वो उसके लिए मैं इस आप इस वीडियो में डिस्क्रिप्शन में वीडियो डाल दूंगा। दरअसल वो फॉर्म जो मैंने भरा हुआ है वो ड्राइवर पोस्ट के लिए भरा हुआ है, लेकिन आपको करना क्या है, उस ड्राइवर की जगह आपको क्लर्क या स्टेनोग्राफर कर देना है, ठीक है। बाकी सेम टू सेम रहेगा। अब मैं आपको दरअसल बता देता हूं कि आप एड्रेस किस तरीके से लिखेंगे और क्या रहेगा एड्रेस आपका।
एड्रेस। एड्रेस में ये लिफाफा है मान के चलो, ठीक है, इस लिफाफे में आपको यहां पे लिखना है द पोस्ट ऑफ, ठीक है, यहां पे लिखना है आपको clerk, the post of clerk, ये तरीका होता है, ठीक है, द पोस्ट ऑफ स्टेनोग्राफर। इसके बाद आप एड्रेस कैसे लिखोगे, इस तरीके से एड्रेस लिखोगे, to the district and sessions जज, to the district and sessions जज नूह। यहां पर नूह का पिन कोड आ जाएगा, पिन कोड जब आप मेरे पिन कोड मैं आपको कमेंट में बता दूंगा, आप मेरे पास कमेंट कर देना सर पिन कोड बता दीजिए, ठीक है। अब इसके बाद आपका रहेगा फ्रॉम। फ्रॉम में आपको क्या करना है, यहां पर आपका नाम आ जाएगा, यहां पर आपका एड्रेस आ जाएगा, यहां पर आपका फोन नंबर आ जाएगा। बस ये चार चीजें करनी है आपको इस तरीके से। ये सारा तरीका रहता है लिफाफे पर करने का। अब मैं आपको बता दूं आपको करना क्या है। इस फॉर्म के इस फॉर्म के साथ आपको क्या करना है, आपकी टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन जो कि आपकी डिग्री है, मार्कशीट की photocopy, self attested, Aadhaar card, ये चारों चीजें सेल्फ अटेस्टेड। अगर आप अदर स्टेट से हैं, अदर स्टेट से हैं तो आपको domicile, other state, other state हैं तो डोमिसाइल आप लगाएंगे, बाकी नहीं, जरूरत नहीं है, ठीक है। लेटेस्ट पासपोर्ट साइज फोटो आपको लगाना है, कोई सेल्फ अटेस्ट नहीं करना, बस सिंपल तरीके से भरना है। और ध्यान रखें, फॉर्म भरने के दौरान एक बार अक्षर लिखने के बाद उस पर दोबारा पेन नहीं चलाना है, फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। नोटिफिकेशन में साफ साफ लिखा हुआ है कि भैया जब आप फॉर्म भरें तो इनकम्प्लीट फॉर्म या गलत तरीके से फॉर्म भरा गया या गलत तरीके से जानकारी दी तो आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। बाकी मैंने आपको सभी सारी चीज़ें बता दी हैं। अब रही मेरी बात, इस वीडियो को प्लीज़ अपने व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर करें, इंस्टा पर, फेसबुक पर और अपने ग्रुप में, और अपने व्हाट्सएप पर स्टेटस भी लगाएं, जिससे सब लोगों को जानकारी हो सके। तो मैं यही कहूंगा आप सभी से कि कर भला तो हो भला, सबकी भलाई करें। और प्लीज़ आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है, फॉर्म जरूर फिल करें जिनके पास इस फॉर्म को फिल करने की योग्यता है। अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है तो आप उस एक्सपीरियंस लेटर की फोटोकॉपी भी लगा सकते हो। तो ये रहेगा आपका तरीका।
अब प्लीज़ आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे आपके पास हमारी अपडेट आती रहे, और चैनल को लाइक भी करें। किसी का डाउट हो तो तुरंत कमेंट करें, मैं हर कमेंट का जवाब देता हूं। नमस्कार।